आओ यार बाते करते हैं चार क्या नाम है आपका पहले बाद फिर मुला काथ फिर जरूरत पड़ी समाज से दुस्मनी आज से बन अरे पूरा डाइलाग समाज से दुस्मनी आज से बन दबं के चुलबुल पाढ़ने तो याद ही होंगे आपको एकडम मस्त मौलादार होगा जो हसी मजाख मस्ती करते हुए अपनी जिम्मेदारी निभाता है लेकिन वक्त पढ़ने पर अपराधियों को सबग भी सिखाता है रील लाइफ से हटकर रियल लाइफ में भी एक पांडे जी दार होगा नाम है भागवत प्रसाद पांडे मध्यप्रदेश के सीधी जिला में ट्राफिक इंस्पेक्टर के पद पर तैना थे भागवत पांडे की पहचान सिर्फ सीधी तक ही सीनत नहीं ये पूरे भारत में मश्रूर हो गए सोशल मीडिया पर इनकी वीडियो इस स्पीड से ऐसे वाइरल हो रही है जिस स्पीड से इने देख कर ये लड़का भाग रहा है भागवत पांडे का अंदाज जरा निराला है वैसा नहीं जैसा हम और आप सोचते हैं वो तिरंगा फिल्म वाला डायलोग याथ है जो राज कुमार बोलते हैं पहले बात फिर मुलाका फिर अगर जरूरत पड़े तो लाग कुछ यहीं अंदाज है पांडे जी का पहले बाद फिर मुला काथ फिर जरूरत पड़ी तुम्हारे आवाज तुम्हारा साथ नहीं दे रही है अखिरकार ऐसे कौन से जुर्म कर दिया तुमने अच्छा है गूमेंगे पीरेंगे एस करेंगे पुलिस वाले ऐसे ही मंडराते रहेंगे हमारे आगे पीछे हमको कुछ न करना पड़े अच्छा है देश भर में लॉकडाउन ऐसे में पुलिस की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि वो जनता से लॉकडाउन का पालन करवाए इसके लिए कई बार पुलिस को डंडा भी उठाना पड़ता है लेकिन भगवत प्रसाद पांडे का अंदाज लोगों को मास्क बांटते हैं उनका यहीं अंदाज लोगों के दिलों में घर कर गया है रोज रात आट बजे जब वो फेस्बुक यूट्यूब पर लाइव आते हैं तो ना सिर्फ इंडिया बल्कि दुनिया के कई देशों से हजारों लोग उनका लाइव देखते हैं उन उनके दूसरे पेज गर्फ करो इस वर्दी पर करीब सत्तर हजार फॉल्वर्ज हैं उननस हजार से जादा लोग इसे लाइक करते हैं भागवत प्रसाद पांडे दारोगा जी नाम से यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं जहां जाकर आप उनके धेर सारे वीडियो देख सकत हैं कि वो कैसे लोगों को प्यार से समझा रहे हैं कि लोगडाउन का पालन करें कोरोना को हराने के लिए आप भी लोगडाउन का पालन करें क्यूंकि हर पुलिस वाला भागवत प्रसाद पांडे की तरह नहीं होता जो लोगडाउन के दौरान आपको प्यार हसी मजाक और म मिक्री कर या फिर मजाक मजाक में उठक बैठक करा कर छोड़ दे